दोस्तों ये हैं दोर का metro project ये जो डीडो मिला है हमें है Faithway B Tv की ओर से मिला है और देख सकते हैं कि कितना काम हमारा hydro project का fast दरीके से चल रहा है बीजह नगर से लेखे हमสब पर कोरिडोर में भी इसे देखते हैं ring road पर भी इसे देखते हैं तमाम पिलर्स में वर्क चल रहा है कई जगों पर वो वर्क पूरा भी हो चुका है कई जगों पर पट्रियां तक लग चुकी है यह देखिए कितना सुन्दा नजारा यहां से देखने को मिलता है जब पूरी वीडियो बनती है तो यह देख सकते हैं यह जो है रिंग रोड का पूरा नजारा है जब हम रेडिसन से टरर्न देते है तो वह पर भी मेट्व दिखाई देती है सभी जगे मेट्व का काम चल रहा है सूपर कउरिडोर का यह सूपर कईडर के पहले लव कुछ चोराइ के पहले पूरा पूरा नजारा है आपर देख सकते हैं वरकस जो है कितना मेहनत से ये काम पूरा करते हो दिखाई दे रहे हैं क्योंकि अब चुनाओ भी पास में हैं एक सोगात मिल जाएगी अगर मेट्रो की तो काफी हद तक लोगों को जो है एक जगह से दूसरी जगह जाने में काफी स्व प्रोजेक्ट को लेकर जितने भी हमारे नेता है वो लगातार लाइन अप कर रहे हैं कि जल से ये काम पूरा होना चाहिए पर एक डर भी हमेरे मन में लगा रहता है जब हम मेट्रो के ब्रिच के नीशे से जाते हैं कि कहीं यह जो है इसके कुछ ढंग से पार्ट्स लगे कि कुछ लोहा नीचे तो नहीं गिर जाए हलाकि जो काम कर रहे हैं काफी परफेक्ट कर रहे हैं हम उस पर पूरा विश्वास है यह देगे किस प्रकार से मेट्रो की जो यह पट्रिया है यह डल चुकी है और इस पे से हमारे इंदौर की मेट्रो जो है वो दोड़ेगी और य दोस्तो जंग जो है वो भुपाल और इंदौर के बीच में है कि आकिर सबसे पहले मेट्रो कहां पर बनती है क्योंकि भुपाल में भी काम चल रहा है और वहाँ पर भी मेट्रो तयार नहीं हो पाई है वह इंदौर की बात कर तो इंदौर में भी काम चल रहा है और यह जो है आज हमने आपको दिखाए कि किस प्रकार से तेजी जो इन कामों में आ चुकी है जल से जल यह काम पूरा हो जाएगा अलाकि इसके कारण कई जगों पर जो हरी भरी हर्याली है वो भी काटी गई हम बात कर रहे हैं रिंग रोड की खजराना चौराहे की वहां पर जो इतने घने पेड़ थे उन्हें काटा गया है जिसके कारण जो पेपर में भी आया था कि इन्हें पेड़ों को क्यों काटा गया है उन्हें शिफ्ट किया जा सकता था अलाकि अब जो है उन्हें बिल्कुल साफ कर दिया गया है अब यहां पर जो है मेट्रों का काम होगा यह देख ने लेकर आये जाता है पूरे क्रेन से लगाये जाता है और इस प्रकार से इंद और के मेट्रो का प्रोजेक्ट हमने आपको दिखाया है हम है तो बीटीवी का बहुत बहुत धन्यवाद दिना चाहिए जो उन्होंने यह वेडियो हम तक पहुचा है प्लीज अगर आपको प्लीजेगा